बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, welcome to CBEL concept based education learning YouTube channel. मैं हमाद अहमद, आपका ट्यूटर। आज की इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूंगा B. Com part 1 और इसका सब्जेक्ट है Computer Application। तो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि आप किस तरह Computer Application के annual examination 2023 के हवाले से अपनी पेपर की पेयरिंग कर सकते हैं। स्पेशली Computer Application के सब्जेक्ट की बात करेंगे इस वीडियो के अंदर, और वो कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जिनको आप अपनी तैयारी के अंदर सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी देंगे, यानी कि सबसे पहले आप उन क्वेश्चंस को करेंगे। हाँ, अदरवाइज अगर आपको और भी क्वेश्चंस आएंगे इनके रिलेटेड तो आप उनको भी कर लीजिएगा, लेकिन अगर आप इन क्वेश्चंस को कर लेते हैं तो मैं गारंटी से कहता हूं कि आपके जो क्वेश्चंस हैं पेपर के अंदर कंप्लीटली 5 सोल्व हो जाएंगे। प्लस इसी वीडियो के अंदर आपको ये बताया जाएगा कि इन क्वेश्चंस का सोल्यूशन आपको आसान लैंग्वेज के अंदर, यानी कि आसान वर्डिंग के अंदर आपको किस तरह मिल सकता है। तो स्टूडेंट्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप स्टूडेंट्स से ये रिक्वेस्ट है, वीडियोस को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को तो जरूर हिट कर दें ताकि आपकी मतलब की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले बात करते हैं B. Com part 1 के सब्जेक्ट Computer Application के बारे में। इसके अंदर आप जो टोटल क्वेश्चंस करेंगे वो क्वेश्चंस होंगे 20। वो क्वेश्चंस, क्वेश्चंस कितने होंगे? 20। सबसे पहले बात करते हैं कि आपको अगर ये क्वेश्चंस, जैसा कि आपने थंबनेल पर भी देख ली है कि अगर आपको ये क्वेश्चंस नोट्स की सूरत में चाहिए, क्योंकि देखें स्टूडेंट्स, आप जो B. Com part 1 के स्टूडेंट्स होते हैं उनको ज्यादातर मसला किस चीज में आता है, वर्डिंग इज वेरी टफ। जो भी बुक पर वर्डिंग होती है वो बहुत ज़्यादा टफ होती है। इस वजह से आप स्टूडेंट्स को नहीं पता चलता कि हमने एक तो वर्डिंग को किस तरह लिखना है, किस तरह इसको याद करना है, प्लस हर एक हेडिंग के अंदर इतनी इतनी ज़्यादा एक्सप्लेनेशन लिखी होती है कि आपको वो भी नहीं पता चलता कि सर हमारे टीचर्स तो कह-, तो कहते हैं कि 2 से 3 लाइनें हर हेडिंग के अंदर लिखें, लेकिन सर बुक वाले ने तो इतनी ज़्यादा ज़्यादा लाइनें लिखी हुई हैं, हम कौन सी लाइन को चूज करें, सिलेक्ट करें जो कि हमने पेपर में मस्ट लिखनी है। तो इसीलिए आपको नोट्स में हर एक हेडिंग प्लस आपने एक क्वेश्चन में कितनी हेडिंग्स रखनी है, अगर बुक के अंदर एक्स्ट्रा हेडिंग्स हैं तो उनको स्किप किया हुआ है, कितनी आपने हेडिंग्स रखनी है, पेपर के अंदर इंट्रोडक्शन सिंपल वर्ड्स में, डेफिनेशन सिंपल वर्ड्स में, वो कौन-कौन सा है जो आप याद करेंगे, हर एक चीज नोट्स के अंदर प्रोवाइडेड है। और इसके अलावा इस नोट, नोट्स में ये भी सबसे ख़ास बात है कि ये जो नोट्स हैं, अगर इनमें अगर आप देखो ना तो हर क्वेश्चन दूसरे क्वेश्चन से ऑलमोस्ट मिलता जुलता ही होगा।
अब देखिए स्टूडेंट्स, ये आपको नोट्स किस तरह मिलेंगे। आपने WhatsApp नंबर, हमारे दिए गए WhatsApp नंबर पर आपने क्या करना है, कंटेक्ट करना है। WhatsApp नंबर क्या है मैं आपके सामने बोल देता हूँ, वैसे भी आपको कंप्लीट पर ए, मतलब वैसे भी आपको स्क्रीन पर शो हो रहा होगा zero three zero one seven zero nine seven four zero four, ये हमारा WhatsApp नंबर है zero three zero one seven zero nine seven four zero four, ये WhatsApp नंबर है। इस पर राब्ता करें, टीम आपको बता देगी कि आपने इन नोट्स को किस तरह परचेज करना है। प्लस इन नोट्स की जो प्राइस हमने रखी हुई है वो बहुत माइनर सी अमाउंट रखी हुई है, इतनी ज़्यादा प्राइस भी नहीं रखी हुई कि जो कि आपके लिए अनअफोर्डेबल हो। तो आपको मैं रिकमेंड यही करता हूँ, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल के सब्सक्राइबर हो तो इन नोट्स को ज़रूर परचेज करें, क्योंकि अगर आपने सारा साल नहीं पेपर प्रिपरेशन की हुई Computer Application की, तो इन नोट्स को जब आप पढ़ेंगे ना, आपको रट्टा नहीं लगाना पड़ेगा, आपको ये भी नहीं फील होगा कि सर ये तो बहुत टफ लैंग्वेज है, हमसे नहीं याद हो पा रहे। तो अब हम बात करें करते हैं कि इन क्वेश्चन से ये जो ट्वेंटी मैंने क्वेश्चन बोले इनमें कौन कौन से क्वेश्चंस इंक्लूडेड हैं। अब आपने बहुत वजह से मेरी बात को सुनना है। देखिए, number one question characteristics of computer, number two question generation of computer, number three uses of computer, number four classification of computer, number five history of computer, number six types of computer, number seven difference between analog computer and digital computer. और ये सेवन क्वेश्चंस स्टूडेंट्स, इनमें से आपको पता ही है ये सेवन के सेवन क्वेश्चन आपकी बुक जो मर्जी राइटर की हो उसका चैप्टर नंबर वन बनता है। इन सेवन क्वेश्चन में से पेपर वाला आपको दो क्वेश्चंस मिनिमम देगा। मैंने ना पिछले साल भी ना annual examination और प्लस सप्लीमेंट्री में स्टूडेंट्स को कहा कि आपको इस चैप्टर के अंदर दो क्वेश्चंस आएंगे। बहुत से स्टूडेंट्स ने उस बात को इग्नोर किया कमेंट सेक्शन में, लेकिन जब उनको दो क्वेश्चंस आए तब उन्होंने फील किया होगा खुद से कि हाँ वाकई ही वो ठीक कह रहे थे यूट्यूब चैनल वाले। तो इसलिए स्टूडेंट्स आपको लोग जो भी चीज़ बताई जाती है, चीज़ आपको एक्सपीरियंस और प्लस इंफॉर्मेशन की बेस पर बताई जाती है। तो इस चैप्टर में से यानी कि इन सात क्वेश्चन से आपको इस साल भी दो क्वेश्चंस मिनिमम लाजमी आएंगे और इन सात के सात क्वेश्चंस के अंदर आसान लैंग्वेज के अंदर मटेरियल लिखा हुआ है, आसान लैंग्वेज के अंदर इसके अंदर इंट्रोडक्शन डेफिनेशन लिखा हुआ है। आपको पता है इन तमाम क्वेश्चंस के अंदर इंट्रोडक्शन डेफिनेशन सिर्फ एक ही रहेगा, यानी कि अगर आप इन सात क्वेश्चंस को करते हैं एक दफा ही बस आपको इंट्रोडक्शन डेफिनेशन करना पड़ेगा याद, बार बार नहीं याद करना पड़ेगा इन सेवन क्वेश्चंस के अंदर। तो इसलिए notes is very important for you. अब हम क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट और नाइन जो अभी मैं आपके सामने प्रेजेंट करने लगा हूं, बोलने लगा हूं, इन दो क्वेश्चन में से भी हर साल पेपर में, हर साल, चाहे आप सप्लीमेंट्री की बात करें चाहे आप annual examination की बात करें, लास्ट ट्वेंटी ईयर से हर साल पेपर में आ रहा है। आप नेट से जाएं, जाकर यूट्यूब चैनल के जाकर आप नेट पर ना सर्च कर सकते हैं, पास पेपर डाउनलोड करें, आपको पता चल जाएगा ये बात। देखें पहला क्वेश्चन क्या है, जो कि क्वेश्चन नंबर एट है हमारी सीरीज से, वो है Define data and information and how data become information. ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन अक्सर आपकी पेपर में लिखा होता है, डाटा प्रोसेसिंग लाइफ साइकिल। इसका दूसरा नेम क्या है इसी क्वेश्चन का, डाटा प्रोसेसिंग लाइफ साइकिल। इस क्वेश्चन के अंदर आप जो मर्जी बुक उठा लें, ना ही आपको इंट्रोडक्शन अच्छे से मिलता है, ना ही आपको डेफिनेशन अच्छे से मिलती है। मैं आपको गारंटी से कहता हूं, ना ही आपको पता चलता है हमने इंट्रोडक्शन डेफिनेशन डाटे का कौन सा लिखना है, इंफॉर्मेशन का कौन सा लिखना है, और एक्चुअल में इस क्वेश्चन के अंदर हेडिंग्स हमने कौन कौन सी लिखनी है। तो इसलिए नोट्स के अंदर आपको कंप्लीटली आपकी आसानी के लिए नोट्स को कंप्लीटली सोल्व करके बताया गया। यह क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 9 सुनिएगा, 3 लेवल्स ऑफ डाटा प्रोसेसिंग। ये दो क्वेश्चंस आपको हर साल पेपर में आएंगे, तो अगर आप फर्स्ट 9 क्वेश्चंस कर लेते हैं तो पेपर के अंदर मस्ट 100% आपके 3 क्वेश्चंस सोल्व हो चुके हैं, 3 क्वेश्चंस आपके सोल्व हो सु-, हो चुके हैं। और इसके अलावा जो आपका क्वेश्चन नंबर 7 मैंने बोला ना, difference between analogue computer and digital computer, मैं आप स्टूडेंट्स से कहता हूं ये जो मर्जी राइटर की आप बुक उठा लें, आपको एनालॉग कंप्यूटर डिजिटल कंप्यूटर का ना अव्वल तो डिफरेंस मिलेगा नहीं, अगर मिलेगा तो 7 8 या मैक्सिमम 10 पॉइंट्स मिलेंगे, लेकिन नहीं आपको पता डिफरेंस का क्वेश्चन आ जाए, हमने तो मैक्सिमम जो पॉइंट्स हैं 15 तो मिनिमम हमने लिखने ही लिखने हैं। तो इसलिए आपको नोट्स में लिख कर बताए हुए हैं आसान लैंग्वेज के अंदर, ताकि आप स्टूडेंट्स को अगर बुक से मटीरियल कम मिल रहा है तो नोट्स के को बाय करके आप हर चीज़, अपने हर कंसेप्ट को, अपने हर प्रॉब्लम को ईजी बना सकते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 10 की बात करते हैं। अब मैं 3 क्वेश्चन जो बोलूंगा 10, 11 और 12, इन तीन में से भी एक पेपर में मस्ट आएगा, ठीक है जी। अब देखें क्वेश्चन नंबर 10 आपके सामने क्या है, वो है टाइप्स ऑफ कंप्यूटर नेटवर्किंग, जिसमें क्या आता है लैन, मैन, वैन, पैन। अब इसमें ना इस क्वेश्चन के अंदर ही आपको एडवांटेजेस ऑफ, अ, लैन हो जाते हैं, advantages and disadvantages of MAN, advantages and disadvantages of, uh, WAN. ये कंप्लीट क्वेश्चन, ये मतलब ये दो क्वेश्चन इस तरह भी वो अगर आपको स्टेटमेंट तब्दील करके पूछे तो आपके वो भी इसी क्वेश्चन के अंदर सोल्व हो जाएंगे, एक ही सोल्यूशन रखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 11 होगा, वो होगा difference between LAN, MAN and WAN, तीनों का डिफरेंस, तीनों का डिफरेंस स्टूडेंट्स ये आप करेंगे क्वेश्चन नंबर 11 और क्वेश्चन नंबर 12 होगा computer network topologies, computer network topologies ये लास्ट टाइम पेपर में लाजमी आया था annual examination 2022 के अंदर। अब ये 3 क्वेश्चन, अब अभी तक मैंने फिफ-, अ, अ, 12 क्वेश्चन आपके सामने प्रेजेंट किए हैं, तो इन 12 क्वेश्चन में से याद रखिएगा 100% आपको 4 क्वेश्चन आएंगे। पहले 7 में से 2, 8 और 9 में से 1, फिर 10, 11 और 12 में से 1, 4 क्वेश्चन आपको यहां तक आएंगे। अब क्वेश्चन नंबर मैं प्रेजेंट करने लगा हूं 13, 14 और 15, इन तीन में से भी आपको हर साल लाजमी एक पेपर में क्वेश्चन आता है। ये कौन सा है? यह है features of M S Word, question number 13, question number 14 feature of M S Excel, question number 15 feature of M S Word. अगर आपको एम एस एक्सेल या एम एस वर्ड के बारे में कोई भी स्टेटमेंट आ रही है, जो कि पास पेपर में ना ज़्यादा दफ़ा आती है। तो आपने कंफ्यूज नहीं होना, आपने उसी स्टेटमेंट को फीचर ही समझना है। आपने उस स्टेटमेंट को क्या समझना है, फीचर ही समझना है। तो अभी तक आपको मैंने 15 क्वेश्चन आपके सामने प्रेजेंट किए हैं, तो आपके पांच क्वेश्चन पेपर में सोल्व हो गए। अब मैं ना फाइव क्वेश्चन और आपके सामने ना प्रेजेंट करूंगा। ये फाइव क्वेश्चन कौन से हैं? क्वेश्चन नंबर 16 और 17 क्या है? वो है advantages and disadvantages of internet. Question number 17 आपके सामने होगा, वो क्वेश्चन होगा आपके सामने स्टूडेंट्स सर्विसेज ऑफ इंटरनेट। ये दो ये क्वेश्चन भी अब जो मैं सिक्सटीन से लेकर आपके सामने प्रेजेंट करूंगा ना, सिक्सटीन से लेकर ट्वेंटी तक, तो ये क्वेश्चन फाइव जो होंगे इनमें से दो क्वेश्चन भी पेपर वाला डाल देता है, मिनिमम एक तो डालता है। तो मैंने क्वेश्चन सेवनटीन तक आपसे शेयर कर लिया। क्वेश्चन नंबर एटीन क्या होगा? क्वेश्चन नंबर एटीन होगा output devices and input devices. Question number 19 क्या होगा? सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और सिस्टम सॉफ्टवेयर वाला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 20 क्या होगा? और last question primary storage device जिसे रैम कहते हैं और सेकेंडरी स्टोरेज स्टोरेज डिवाइसेस। आपका ये क्वेश्चन भी पेपर में लाजमी आता है। अब ये जो है, जो मैंने 16 से लेकर 20 तक तक क्वेश्चन बोले हैं ना, इनमें से आपको मिनिमम टू आएंगे पेपर के अंदर, यानी कि आपके टोटल सेवन क्वेश्चन बन गए, और मैक्सिमम टू आएंगे, मिनिमम आपको एक आएगा। अगर मैक्सिमम आ जाए तो आपको पेपर में सेवन क्वेश्चन हो गया, आपके पास ऑप्शन ही ऑप्शन है, जिसको मर्जी चूज करें। और अगर मिनिमम की बात की जाए तो एक क्वेश्चन आएगा तो आपके सिक्स क्वेश्चन बन जाएंगे पेपर के लिए अटेम्प्ट पेपर में अटेम्प्ट करने के लिए, तो आपको फिर भी एक क्वेश्चन की ऑप्शन मिल जाएगी। तो ये मैंने ट्वेंटी क्वेश्चन आपसे शेयर किए, आई होप सो आपको ये समझ में आएगी। और मैं दोबारा से कह देता हूँ students, notes is very important for you, क्योंकि आपकी सहूलत के लिए बनाए गए हैं। लास्ट टाइम ये फैसिलिटी नहीं थी आपको प्रोवाइड, क्योंकि आपकी सैपली, मैं आपको गारंटी से कहता हूँ, अगर हमारे नोट से आप काम करते हैं ना इतनी ईजी लैंग्वेज में, आपकी कभी सैपली नहीं आ सकती। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल को जरूर अपने फ्रेंड्स वगैरह से भी शेयर करें, डिस्कस करें इस चैनल के रिलेटेड। अपना ख्याल रखें, अपने इस यूट्यूब चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।